सब्सक्राइब कीजिए हमारे DEVMTR चैनल को और घंटे के बटन को दबाइए और देखिए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है देव और स्वागत है आपका मेरे चैनल DEVMTR में। तो दोस्तों आज मैं आपसे बात करूंगा गियर लीवर आपका स्टक हो जाता है या जब आप गियर को लगाते हो, रिवर्स में लगाते हो या पांचवा गियर लगाते हो, या तो कई बार क्या होता है गियर अटक जाता है, जाम हो जाता है, गियर लग नहीं पाता। तो दोस्तों इसका जाम होने का क्या कारण हो सकता है, एक नॉर्मल वे में आप इसको सही कर सकते हो और किसी मिस्त्री से भी आप इसको सही करा सकते हो। तो ये पेट्रोल पेट्रोल वर्जन की गाड़ी है मेरे पास, Chevrolet beat 2010 मॉडल है। तो कई बार क्या होता है कि आप पुरानी गाड़ी ख़रीद लेते हो तो उसमें भी ये प्रॉब्लम हो जाती है। ये तो ये कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, नॉर्मली ये प्रॉब्लम सब में सभी गाड़ियों में फेस करने को आपको मिल सकती है। तो इसको दोस्तों आपको सही कैसे करना है, क्या तरीका है, तो सबसे पहले मुझे क्या करना होगा, इसका जो लॉक लगा हुआ है, जो कपड़ा है, जो रैगजीन का, इसको हम हटा देते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैंने इसको कपड़े को जो हटा दिया है, जिसमें जो इसका जो गियर लीवर है वो लगा हुआ है, ठीक है। अब आप देख सकते हो, अब मैं गियर इसमें लगा रहा हूँ तो टाइट लग रहा है, अगर मैं दूसरा लगा रहा हूँ तो वो भी टाइट लग रहा है। लेकिन कई बार क्या होता है कि रिवर्स गियर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है आपको। रिवर्स गियर आप लगाते हो तो गाड़ी खड़ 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 करने लगती है, गियर अटक जाता है, नहीं लग पाता, बहुत ज़्यादा खींच के लगाना पड़ता है आपको। तो इस चीज़ का सॉल्यूशन क्या है, सबसे पहले तो आपको ये चेक करना है कि ये ख़राब कैसे होता है। इसकी एक ही कंडीशन होती है। तो दोस्तों इसको चेक करने की सिर्फ एक ही कंडीशन होती है, अगर ये प्ले हो रहा है, इसको निकाल कर आप देख लो कि ये प्ले हो रहा है। जैसा कि आप देख सकते हो 10 साल हो चुके हैं इस गाड़ी को, अगर ये प्ले हो रहा है तो कंडीशन इसकी ख़राब है, मतलब कि ये ख़राब है। और यही कारण होता है गियर को अटकने का, गियर स्टक हो जाते स्टक हो जाते हैं इसी की वजह से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, गौर से मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक तो ये यहाँ पे आपका अटक रहा है, जैसे यहाँ पे आपका ये गैप बन चुका है इसके अंदर में, देख सकते हो ये अंदर की तरफ घुस रहा है, आप देख सकते हो, ठीक है। और दूसरा आपका गैप कहाँ बन चुका है, ये वाली, ये वाला जो पार्ट्स है इसके अंदर में आपको एक गैप बन चुका है, दोनों पार्ट्स इसके हिल रहे हैं और एक गैप इसका यहाँ पे बना है। तो इस तीनों पार्ट्स की वजह से आपको जो है गियर स्टक और गियर जाम की प्रॉब्लम का आपको सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों यही सबसे बड़ा रीज़न होता है गाड़ी के जो गियर जो जाम हो जाते हैं, जो स्टक हो जाते हैं और जो अटक जाते हैं। फर्स्ट गियर भी कभी अट, कभी अटक, अटक जाता है, अभी मैं लगा रहा हूँ तो दूसरा अभी लग रहा है, बहुत जोर लगाना पड़ता है। कभी रिवर्स गियर भी बहुत ज़्यादा अटकता है और पांचवा भी अटक सकता है आपका, ठीक है। तो ये तो हो गया इसका सॉल्यूशन आपको बताने का कि अगर ये प्ले कर रहा है तो मतलब कि आपका जो गियर तो दोस्तों गियर की असेंबली, जो गियर का लीवर है वो असेंबली होती है और आप उसको चेंज कर सकते हो। ये आफ्टर मार्केट से या सर्विस सेंटर से आपको पाँच से दस हज़ार लगभग, एक अनुमान से बता रहा हूँ, वो आपको मिल जाएगी। अगर आप इसको लगवा लेते हो तो आपकी प्रॉब्लम जो गियर अटकने वाली है, स्टक हो जाता है रिवर्स गियर या पहला या दूसरा, वो आपकी सॉल्व हो जाएगी इसको लगाने के बाद में।
और दोस्तों इस लीवर को स्मूथ चलाने के लिए आपको इसमें या तो ऑयल डाल सकते हो या ग्रीसिंग करवा सकते हो। यहाँ भी आपको ऑयल डालना है और यहाँ भी आप ऑयल डाल सकते हो इस जगह पे, और यहाँ पे आप ग्रीसिंग करा सकते हो। इसको पोंछ पाँच के या साफ़ कर कर आके आप इसको यूज कर सकते हो। तो अब दोस्तों अब मैं बात करता हूँ आपसे गियर शिफ्टिंग की जो प्रॉब्लम आती है वो क्यों आती है, इसका सबसे बड़ा कारण क्या है। कई बार क्या होता है कि हम लोग अपने कंफर्ट के लिए जब हम गाड़ी हाईवे पे चलाते हैं या कभी लॉन्ग रूट पे चलाते हैं तो हमारी बैड हैबिट, जो हमारी गंदी आदत होती है, बैड हैबिट होती है, उसकी वजह से हम क्या करते हैं कि जब गियर पे हम लेफ़्ट वाला हाथ रख लेते हैं और दाहिना जो हाथ होता है हमारा स्टीयरिंग के ऊपर होता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों जब आप अपना लेफ़्ट वाला हाथ गियर के ऊपर जब गाड़ी चलती है और रख देते हो और, और गाड़ी चला चलती रहती है, तो तब क्या होता है, जो गियर शिफ्टिंग वाला जो इक्विपमेंट होता है, अंदर बूस्टर होता है, जो शिफ्ट करने वाला जो सारा सिस्टम होता है, जो पार्ट्स होते हैं, वो क्या होते हैं कि आपके हाथ रखने से उनमें फ्रिक्शन और घर्षण ज़्यादा होता है, वो पार्ट जो है ज़्यादा घिसने लगते हैं, तो उसकी वजह से उन पार्ट्सों में गैप आ जाता है। तो ये सबसे बड़ा रीज़न है इस चीज़ का। तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि आप जब भी गाड़ी चलाएं तो अपना जो हाथ है उसको स्टीयरिंग पर, लेफ़्ट वाला भी और राइट वाला भी, दोनों हाथों को आप स्टीयरिंग पर ही यूज करें। गियर वह आप ना ही यूज करें तो ही बेहतर होगा। इससे आपकी जो गियर बॉक्स की जो लाइफ है वो ज़्यादा से ज़्यादा चलेगी। तो दोस्तों ये मेरी छोटी सी वीडियो थी। I hope कि आ, मुझे आपकी आ, मेरी जो वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों DEVMTR चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और कोई कुछ मेरे से पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कुछ कमेंट कर देना, जिसका आंसर मैं आपको कमेंट सेक्शन में दे दूंगा। और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना। तो।